हम समझते हैं इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स को। जब हम किसी भी चीज़ या वस्तु thing को इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं, तब हम उसको कहते हैं इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स। हम किसी भी चीज़ या वस्तु को इंटरनेट से अधिकतर कनेक्ट करते हैं सेंसर के द्वारा। इसको समझते हैं इस उदाहरण से। मेरे बेटे के कमरे में ये फिलिप्स ह्यू लाइट्स लगी हुई हैं। इन लाइट्स में सेंसर लगा हुआ है जो कि एक हब के द्वारा इनको इंटरनेट से कंट्रोल करता है। इन लाइट्स को ऑन करने का एक तरीका तो है ये ऑर्डिनरी स्विच। हम इस स्विच से इन लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो जब मैं ये स्विच को ऑन करता हूँ तो ये लाइट्स ऑन हो गई। पर ये लाइट्स इस फिलिप्स ह्यू के हब के साथ भी कनेक्टेड हैं और ये हब इस ईथरनेट केबल के थ्रू इंटरनेट से कनेक्टेड है। और हमारे पास यहाँ पर ये अमेज़न का एको बॉक्स है, जो कि अमेज़न का स्मार्ट स्पीकर है। इसमें अमेज़न की smart assistant technology Alexa embedded है। तो जैसे ही मैं कहता हूँ अलेक्सा, तो ये स्पीकर ऑन हो जाता है और हम इन लाइट्स को इस अमेज़न बॉक्स के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं कहता हूँ Alexa turn lights off,
Okay.
Alexa turn lights on,
Okay.
Alexa turn lights red,
Okay.
Alexa turn lights blue,
Okay.
Alexa turn lights 50%,
Okay.
Alexa turn lights 10%।
Okay.
तो अभी क्या हो रहा है कि मेरी जो भी मैं वॉइस कमांड दे रहा हूँ वो अमेज़न का ये smart assistant natural language processing के थ्रू समझ रहा है और ये इन कमांड को इंटरनेट के थ्रू भेज रहा है जो कि फिलिप्स ह्यू के इस हब पे जा रही है और फिलिप्स ह्यू का हब फिर इन लाइट्स को कंट्रोल कर रहा है। तो कहने का मतलब है कि ये लाइट्स इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स का उदाहरण है, क्योंकि इन लाइट्स में एक सेंसर लगा हुआ है जो कि इनको इंटरनेट से कनेक्ट करता है और फिर हम इन लाइट्स को इंटरनेट से कनेक्टेड किसी और डिवाइस से कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम एक और उदाहरण देखते हैं इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स का। तो मेरे पास यहाँ पर ये लिटिल बिट किट के कुछ कंपोनेंट्स हैं। ये मैंने आपको एक पहले वीडियो में भी दिखाए थे, रोबोटिक्स वाले वीडियो में। तो इसमें मेरे पास एक ये पावर का सोर्स है, एक ये पुश बटन स्विच है और एक ये एलईडी इसमें लगी हुई है। ये एक सिंपल सा सर्किट है और जब जब भी हम ये पुश बटन स्विच दबाते हैं तो ये एलईडी जो है ये जल जाती है। अब अगर मुझे इस सर्किट को इंटरनेट इनेबल्ड करना है तो मेरे पास यहाँ पर ये एक और बिट है जिसका नाम है क्लाउड बिट, और ये जो बिट है ये किसी भी सर्किट को इंटरनेट से कनेक्ट कर देती है और उसके बाद हम उस सर्किट को लिटिल बिट्स की क्लाउड कंट्रोल वेबसाइट से रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैं ये आपको दिखाता हूँ कि इस वाले सर्किट में मैं ये चिप जोड़ूँगा और इसको इंटरनेट से कंट्रोल करूँगा। तो ये अभी ये जो चिप है, ये अपने को जो मेरा लोकल वाईफाई है उससे कनेक्ट कर रही है और जब ये जो ग्रीन फ्लैशिंग लाइट है, जब ये सॉलिड हो जाएगी तो इसका मतलब है कि ये जो चिप है ये अब मेरे लोकल वाईफाई से कनेक्ट हो गई है। तो अब ये ग्रीन लाइट सॉलिड हो गई है और अब हम इस सर्किट को क्लाउड कंट्रोल की वेबसाइट से जाके कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब मैं अपने फ़ोन में cloud control control dot little bit cloud dot C C इस वेबसाइट में हूँ और इस वेबसाइट में ये एक बटन है। तो अब यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये एक हमारा सर्किट है और ये जो सर्किट है ये सिंपल सा एक एलईडी का सर्किट है और इस वक्त ये इस क्लाउड बिट के थ्रू इंटरनेट से कनेक्टेड है और मेरा जो फ़ोन है ये भी इंटरनेट से कनेक्टेड है और जब मैं ये बटन दबाऊंगा तब ये जो लाइट है ये जल जाएगी। तो अभी ये जो सर्किट है अब हमारा ये इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स का एक और उदाहरण बन गया है, क्योंकि अब हम इस सर्किट को इस स्विच से नहीं कंट्रोल कर रहे हैं। हम, हमने इस सर्किट को इस सेंसर के थ्रू, इस चिप के थ्रू इंटरनेट से कनेक्ट किया और इस फ़ोन को भी इंटरनेट से कनेक्ट किया और अब हम इस फ़ोन की, इस फ़ोन में लिटिल बिट्स की कंट्रोल वेबसाइट्स पे जाके, क्लाउड कंट्रोल वेबसाइट पर जाके इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये फ़ोन अब चाहे जहाँ पर भी हो, यहाँ आपको थोड़ी अपनी कल्पना इस्तेमाल करनी पड़ेगी, आप दुनिया में कहीं पर भी हों तो हम इस सर्किट को इंटरनेट पे जाकर कंट्रोल कर सकते हैं। अब ये यहाँ पर एक हमने एक सिंपल एलईडी लगा रखी है, पर आप ऐसा मान सकते हैं कि ये जो सर्किट है ये एलईडी का सर्किट नहीं है। लेट्स से ये आपके घर का एयर कंडीशनिंग सिस्टम है। तो अब आप इस एयर कंडीशनिंग सिस्टम को रिमोटली कहीं से भी इंटरनेट से कंट्रोल कर सकते हैं। या अगर ये घर, आपके घर का आज के दिन स्मार्ट लॉक्स भी आ गए हैं जो कि इंटरनेट से कनेक्ट हो जाते हैं, तो अगर ये आपका स्मार्ट घर में लगा हुआ स्मार्ट लॉक है तो वो स्मार्ट लॉक को भी आप दुनिया में कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि वो अब इंटरनेट से कनेक्टेड है और हम इसको रिमोटली कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम एक उदाहरण और देखते हैं कि अगर मैं ये जो, जो ये इंटरनेट एनेबल्ड जो क्लाउड बिट है जो कि सर्किट्स को इंटरनेट से कनेक्ट करती है, अगर मैं इसको, जो मैंने आपको एक पहले एक गाड़ी दिखाई थी रोबोटिक्स वाले वीडियो में, अगर मैं इसको इस गाड़ी में लगाऊंगा तो ये गाड़ी कैसे इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स का एक और उदाहरण बन जाएगी, हम देखेंगे अगले वीडियो में।